आज की ग्लास में हम सबसे पहले हम करेंगे 8th house which is the house of problem तो उसमें हमने दो तीन चीज़ देखने है सबसे पहले हम निकाल लेंगे 8th का कस्पल सब लॉड and significance of 8th house तो चाट ठो लेंग पर और आज इंडेपेंड हाउस उड हाउस और इस चार्ट में, यह भी का चार्ट है, तो इस चार्ट में we see 8th house या 8th कस्प 11th sign, आठ में कस्प का सब लॉट कौन है, चंद्रमा, तो मैं नेक बन मून नोट कर लिया, अब मैं 8th कस्प के significance बनाऊंगा, अभी हमें बनाने कर दो दो नहीं है, हम डिर्क लिएक पे सिग्निफि कस्प के significators, तो 8th house में सिर्फ और सिर्फ एक शनी महराज विराज माने, या शनीन के sign lord है, यह याद है न, sign lord, इस sign lord के किस star में कोई planet, इसमें कोई बैठा है कोई planet, और वो कोई planet बैठा है, उसके star में कोई planet, यह हमें पता है, we have done this, how to make the table, तो यहाँ पर मैंने क्या देखा आठेए कस्प में, शनी एक ऐसे planet हैं जो आ रहे हैं, तो मैंने क्या के note करा, मैंने note करा moon और शनी, तो मैंने यह दो प्लैनेट हों note कर लिए, फिर मैंने क्या किया, मैंने चंदर्मा और शनी, इन दोनों की scripts बना लिए एक बार, तो इनकी script में देखती हैं, हम क्या कर रहे ह हम निकाल रहें कि सबसे खतरना के सबसे प्रॉब्लम देने वाला प्लान कौन सा होगा प्रेलिम नरी मिरको आइडिया हो गया कि चंद्रमा और शनी चंद्रमा क्यों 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 कि चंद्रमा इस दर एर्थ कस्पल सब लॉट एंड शनी इसके सिग्निफिकेशन में आती है तो यह को मैं कुछ अंद्रमा के स्किप बनाई है सब लोग अभी प्रॉमिस नहीं देख रहे हैं हम स्किप देख रहे हैं तो स्किप ने क्या आएगा मून एड स्टारओ तो मून और स्टारओ वीनस है तो मैंने आप लिखा मून और वीनस मून किस किपने कौन आएगा मून कहां बैठे हैं टैंथ टैंट एंड फस्ट एंड वीनस 5 लेवन येवन एड पांच ग्यारा और चार तो ये चंद्रमा की स्क्रिप्ट होगी और एक शनी की स्क्रिप्ट बनाते है तो शनी की स्क्रिप्ट में शनी और राहू तो शनी की स्क्रिप्ट में शनी और राहू तो शनी की स्क्रिप्ट बनाएंगे सब लोग साथ, पाठ राहू किसी बनाएंगे सब लोग, बताइए सब लोग राहू इस नाइन्थ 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 जुपिटर नाइन्थ 9, 6 6 Jupiter sign so Jupiter is 6 आएगा सबसे पहले Jupiter कहां बठे है Jupiter बठे है 9 में बठे है और इसको रूल कर रहे है चटे को and तुच्छी आ गए है आपर aspect the Mars Mars के perspective specialist Mars को भी देखेंगे तुच्छी आपर बैठे है Mars 5 भी बैठे है 5 and 10 5, 10 और की प्लैन देख रहे है राहू किसी के नक्षा तरलोड बने है शेनी के इसमें बने है तुच्छी का और लिया चुक और और किसी के स्टालोड नहीं है तो मोटा मोटा यह आले यह वाल नंबर सागए मेरे पास तो अगर मैं लिखूँ 10 1 10 1 5 11 4 7 8 9 6 5 10 9 6 5 10 10 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 12 13 14 15 उसका क्या मतलब है कि मून और शनी के समय में इन पर्टिकुलर एरियाज में ज्यादा प्रॉब्लम रहेगी। तो अगर मैं बोलू चंद्रमा के समय में एक ऐसा एरिया बताईए जो सबसे ज्यादा टरबल में रहेगा। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होगी पांच नंबर में। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होगी और शनी के समय में तबसे ज्यादा नाइंथ हाउस को लेके। नाइंथ हाउस को चीजों को लेके। तो फादर भी हो सकती है। उनकी कोई चोट भी हो सकती है पैरों के आसपास। थाइस के आसपास। यह समय में विन क्या वोल। अब इसमें राहू इस सिटिंग अगाइख पास। एन दाहों चिति में नहीं था बएड वेडिकोट बनेट इक पी यह बेसिक रूल है ब्लैनेट विल अलवेश गिव दरी रिज़र्ट फर्स फिर इट्स नख्शत लॉर्ड इस सटेंगे लिए यह क्लास्ट थेहरम है प्लाने विल गिव इस रिजल फिस्ट पर्मोस्ट ली यह इस नंग्षत लॉड इस तेंग झाल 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 झाल